जय हिंद दोस्तों, मैं Murari Kumar the aim bank coaching के यूस यूट्यूब चैनल से। आज जैसा कि मैं कल हालांकि हमने आपको बताया था कि ssc जीडी के कुछ मिसलेनियस लगातार क्वेश्चंस पे चले थे और आज हम देखेंगे एक बड़ा प्यारा सा टॉपिक है, जज करना मुश्किल है कि यह एडवांस मैथ का है या अर्थमेटिक का है, और इस टॉपिक का नाम है हाइट एंड डिस्टेंस, ऊंचाई और दूरी। ऊंचाई और दूरी, हाइट एंड डिस्टेंस, ऊंचाई और दूरी की हम बात करते हैं कि क्या होता है, इन टॉपिक पर आज देखेंगे, काम करने वाले हैं। देखिएगा यह बड़ा प्यारा सा टॉपिक है और इसके बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो के बिना भी सॉल्व हो सकते हैं। उसके लिए करना क्या है कि उसके लिए आपको कुछ क्वेश्चंस पढ़ने हैं, कुछ और चीज देखना है और क्या देखना है, तो इस बात पर चलते हैं। देखिएगा कि हाइट एंड डिस्टेंस की बात करें, ऊंचाई और दूरी की बात करें, तो यह हमेशा और हमेशा लागू होता है। कैसे? तो हम कहेंगे यह लागू होता है हमारे पास समकोण त्रिभुज में। समकोण त्रिभुज में यह लागू होता है। और समकोण त्रिभुज क्या होता है कि वैसा त्रिभुज जिसका एक कोण 90 डिग्री हो, कुछ ऐसी कहानी बनती है, यानी एक कोण 90 डिग्री का हो तभी वह समकोण त्रिभुज होगा। और समकोण त्रिभुज की बात करें कि अगर ए बी और सी हमारे पास कोई समकोण त्रिभुज है, राइट एंगल ट्रायंगल है, और अगर यहाँ पर कोई एंगल थीटा बन रहा है तो इसके सामने वाली भुजा यह हमारे पास लंब होगी जिसको हम लोग परपेंडिकुलर कहते हैं, यह भुजा हमारे पास आधार होगी जिसको हम लोग बेस कहते हैं, और यह भुजा हमारे पास कर्ण होगी जिसको हम लोग हाइपोटेनस एच का नाम देते हैं। अब ध्यान रखा जाए कि त्रिकोणमिति में क्या-क्या होता है क्या नहीं होता है, तो इन बातों के लिए हम केस स्टडी करते हैं और हमारी केस स्टडी क्या कहती है, तो ध्यान से देखिएगा, हमारा जो केस स्टडी कहता है वह कुछ इस प्रकार से कहता है। क्या कहता है आप ध्यान से देखिएगा। अगर हम बात करें समकोण त्रिभुज की, अगर हम बात करें समकोण त्रिभुज की, तो हमारे पास दो केस बनते हैं। क्या केस बनते हैं कि समकोण त्रिभुज का नाम लेते ही हमारे जहन में आता है कि वैसा त्रिभुज जिसका एक कोण 90 डिग्री हो, 90 डिग्री का एंगल हो, वैसा त्रिभुज जिसका एक कोण 90 डिग्री हो समकोण कहलाएगा। अब ध्यान से देखिए कि समकोण त्रिभुज पर हम चलते हैं और काम करते हैं। अब देखिएगा।
चलिए जी, वैसा त्रिभुज जिसका एक कोण 90 डिग्री हो, अब इस पर काम करते हैं तो आप ध्यान से देखिएगा कि ए, बी और सी एक कोई समकोण त्रिभुज है। अब इन पहलू पर बड़े गौर से और ध्यान से काम करते हैं। क्या कहना है कि अगर यह कोण 30 डिग्री का है तो श्योर शॉट यह कोण 60 का होगा, 60 डिग्री का होगा। और मैं क्या कह रहा हूं इस बात का ध्यान रखिएगा कि यहां पर हम लिख रहे हैं कोण और यहां पे हम लिख रहे हैं उसके सामने की भुजा, सामने की भुजा, सामने की भुजा। अब ध्यान से देखिए, यदि इफ लगा होगा, यदि इफ क्या कहा जाए कि 30 डिग्री के सामने की भुजा को अगर हम मान लेते हैं यह ए है, या जो भी डाटा हम मान लेते हैं, 60 डिग्री के सामने की भुजा उसी डाटा में रूट तीन का गुना कर दीजिए, खुद ब खुद आ जाएगा। जैसे एग्जाम्पल पे कहा जाए तो 30 डिग्री के सामने की भुजा कही जाए तो यह भुजा 30 डिग्री के सामने होगी और इसका वैल्यू अगर 5 है, नो डाउट आप इस 60 डिग्री के सामने की भुजा जैसे ही निकालते हैं जैसे ही, तो यह पांच रूट तीन हो जाना चाहिए, यह बात कहा जा रहा है। बस इतना सा बात याद रखना है कि 30 और 60 के बारे में अगर हम इसको इन द रेशियो के फॉर्म में कहा जाए, हमें इसको रेशियो के फॉर्म में कहा जाए तो हम क्या कहेंगे कि 30 डिग्री और 60 डिग्री के सामने की भुजा एक है तो इसका रेशियो तीन होगा और इसी का हम रिवर्स भी कह सकते हैं। और दूसरे केस में चलते हैं और दूसरे केस की बात करें तो दूसरा केस कुछ ऐसा कहा जा रहा है कि यह कोण, अगर हम बात करें आपसे, चलिए जी, अगर बात की जाए, ध्यान से देखिएगा कि यह कोण अगर 90 डिग्री का है तो यह कोण अगर 45 है तो श्योर शॉट यह भी 45 होगा। यह इसलिए होता है क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180, 180 डिग्री होता है। अब ध्यान से देखिएगा कि अगर 45 और 45 इन दोनों 45 डिग्री 45 डिग्री एंगल की बात की जाए तो इसके सामने वाली भुजा का अनुपात एक अनुपात एक होता है, यानी वन इस टू वन के रेशियो में चलते हैं और इसी पर काम करेंगे। ओवरऑल हमने निष्कर्ष क्या देखा, हमने निष्कर्ष यह देखा है, चलते हैं देखते हैं क्या कहा जा रहा है। हमने निष्कर्ष यह देखा, क्या निष्कर्ष देखा देखिएगा, हमने निष्कर्ष में यह देखा है, क्या हमने देखा है कि हमारे पास जो रिजल्ट आया है वह यह आया है कि त्रिकोणमिति में, यानी heightanddistance की अगर हम बात करें तो हम यहां पर लिखते हैं कोण और यहां लिख कोण और यहाँ।
कहा जाए और यहाँ कहा जाए सामने की भुजा, सामने की भुजा, यह पहला केस होगा। और दूसरा भी यही कहेंगे कि कोण लिख रहे हैं एंगल और यहाँ लिख रहे हैं सामने की भुजा, फ्रंट साइड की बात की जाए और यहाँ पर कहा जाए कि यदि यदि 30 डिग्री के सामने की भुजा की लंबाई अगर ए है या एक्स है या जो भी है, देन तो तो क्या होगा कि 60 डिग्री के सामने की भुजा की लंबाई में हम लोग रूट तीन से इंटू कर देंगे। या इसी केस को दूसरे स्टडी में कहा जाए, दूसरे फॉर्म में कहा जाए तो यह बात कह सकते हैं कि 60 डिग्री के सामने जो भी भुजा आए, यदि 60 डिग्री के सामने जो भी भुजा आए और 30 का मान निकालना है तो उस भुजा में हम लोग क्या करते हैं, रूट थ्री से डिवाइड कर देते हैं। इसी का यह वाइस वर्सा यानी बिल्कुल व्युत्क्रमानुपाती कहिए या वाइस वर्सा कॉन्सेप्ट है। और यहाँ पर बात की जाए कि 45 डिग्री के एंगल के सामने अगर भुजा x या a जो भी दिख रही है तो नेक्स्ट जो 45 होना है उसके सामने भी x होगा, यानी इसका a और a का रेशियो होता है। और क्या कहा जाए तो त्रिकोण, इस बात को समझिएगा कि हमेशा heightanddistance जो लागू होगा वह होगा समकोण त्रिभुज पर, और यह कोण अगर 30 है तो यह कोण 60 बनेगा। और यहाँ बात की जाए तो 45 और 45 के एंगल बनते हैं, 45 और 45 के एंगल बनते हैं। अब इन बातों को आधार मानकर याद रखिए कि heightanddistance के जो आपके बेसिक्स क्वेश्चन होते हैं, बिहार ssc हो गए, ssc, GD, MTS, group D, railways वगैरह के एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं, नो डाउट इस मेथड पर आप बहुत सारे, सारे तो नहीं लेकिन बहुत सारे क्वेश्चन बखूबी सॉल्व कर सकते हैं। तो हम चलते हैं कुछ नमूने क्वेश्चंस देखते हैं कि क्या कुछ कहा जा रहा है और बड़ी आसानी से देखेंगे। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस प्रकार से heightanddistance का, बड़े ध्यान से देखिएगा और सॉल्व करने का क्या तरीका होता है, इन बातों पर चलेंगे। हमसे क्वेश्चन कहा जा रहा है जिस सर सूर्य का उन्नयन कोण 30 डिग्री से 60 डिग्री तक बढ़ जाता है। तो अब चलिए कि हम चलते हैं कहाँ क्या कुछ कहा जा रहा है। एक मिनट, मार्क यहाँ है और मार्क करने का पैटर्न, चलिए इस चीज को यहाँ रखते हैं और अब देखते हैं कि क्या कहा जा रहा है। हमसे क्वेश्चन कहा जा रहा है कि यहाँ पर एक खंभा है, कोई एक खंभा है, बड़े ध्यान से देखिएगा कि कोई एक खंभा है और कहा जा रहा है कि सूर्य का उन्नयन कोण ऐसा है तो यह खंभे की परछाई होगी।
यहाँ से लेके यहाँ तक यह खंभे की परछाई होगी और पांच मीटर कम हो जाती है। जो भी छाया है वह पांच मीटर कम हो जाती है, पांच मीटर कम हो जाती है। क्यों कम हो जाती है, ध्यान से देखिएगा, क्योंकि कोण जो है वह 30 डिग्री से 60 डिग्री तक बढ़ जाता है। यानी जब एंगल सूर्य यहाँ पर होगा, ध्यान से उन्नयन अवनयन का भी कॉन्सेप्ट समझिए, एलिगेशन एविलेशन एंगल क्या होता है कि सूर्य जब यहाँ होगा और इस खंबे की छाया अगर यहाँ बन रही है, कुछ इस तरह से यहाँ बन रही है, तो यह कोण जो है उन्नयन कोण है, यह कितने डिग्री का है, 30 डिग्री का है। अब इस छाया की लंबाई 5 मीटर कम हो जाती है। क्यों कम हो जाती है? क्योंकि यह एंगल अब हो जाता है कितने का, तो 60 का। हमसे कहा जा रहा है कि आप हमें बताइए उस खंभे की ऊंचाई इस हाइट के बारे में क्या होना चाहिए। अब इतना सा दोस्त क्वेश्चन कहा जा रहा है और हम अपने कॉन्सेप्ट पर चलते हैं, तो हमारा कॉन्सेप्ट यह भी कहता है कि आप ध्यान से देखना है कि इस पहले हम इस छोटे वाले ट्रायंगल में चलते हैं, हम इसको किसी और कलर से मार्क करते हैं ताकि पता रहे। इस छोटे वाले ट्रायंगल में अगर हम बात करें, इस छोटे वाले ट्रायंगल में, तो आप बताइए यह कोण कितना 90 का, यह यह कोण कितना होगा 30 का। और हमने पढ़ा है कि 30 डिग्री के सामने वाली भुजा अगर x हो तो 60 डिग्री के सामने वाली भुजा क्या हो जाएगी, तो आपका कहना है कि x रूट तीन हो जाएगी। अब इन चीजों को हटाते हैं तो हमारे काम का है, तो 60 डिग्री के सामने वाली भुजा x और उसमें रूट तीन का गुना कर देंगे। छोटे ट्रायंगल का काम खत्म हो गया। अब बड़े वाले ट्रायंगल में चलते हैं, तो आप बताइए बड़े वाले ट्रायंगल को अगर हम रेड मार्कर से या रेड पेन से मार्क करें तो बड़ा वाला ट्रायंगल कुछ इस प्रकार से है और यह कोण 30 डिग्री का है, तो यह बड़ा जो एंगल होगा यह हो जाएगा 60 डिग्री का। और अभी हमने पढ़ा है कि 30 डिग्री के सामने जो भी भुजा है जब 60 डिग्री पर चलते हैं तो इस भुजा में रूट तीन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी x रूट तीन में एक बार और रूट तीन कर देंगे। 30 डिग्री के सामने, 30 डिग्री के सामने जो भी भुजा है जब 60 वाले पर इसके सामने चलेंगे तो इसमें रूट तीन का मल्टीप्लाई कर देंगे तो यह बन जाएगा थ्री एक्स। अब आप बड़े ध्यान से देखिए कि थ्री एक्स का वैल्यू किसके इक्वल है, तो आपका कहना है कि थ्री एक्स हमने यहाँ से यहाँ तक देखा जो एक्स प्लस पाँच के इक्वल है, तो यहाँ से हम चलेंगे तो x का जो वैल्यू हो जाएगा वह फाइव बाई टू, यहाँ से हो जाएगा टू एक्स और टू को उधर ले जाएंगे तो x का वैल्यू हो जाएगा फाइव बाई टू। और हमसे कहा जा रहा है कि आप खंभे की ऊंचाई बताइए, तो x की जगह पे आप रख दीजिए वैल्यू और फाइव बाई टू इंटू तीन मीटर, कोई ऑप्शन दिख रहा है तो ऑप्शन नंबर ए दिख रहा है और यही हमारा आंसर हो जाएगा। बस इतना सा काम है।
बस इतना सा काम करना है, आप आसानी के साथ बना सकते हैं, या फिर इसको ऐसे भी आप सॉल्व कर सकते हैं कि अगर आपको कोई दूसरा तरीका कहा जाए कि सर इसका और भी कोई छोटा तरीका होता है, तो ध्यान रखिएगा यह एंगल 60 का है, यह एंगल 30 का है, यह 5 है, तो आपसे कहा है इसकी लंबाई बताइए। एंगल अगर दुगुना हो जाए, एंगल दुगुना हो जाए तो यह आधा हो जाएगा, और यहाँ 60 के सामने वाले भुजा में आप रूट तीन लगा दीजिए तो पाँच बट्टा दो में रूट तीन से इंटू कर सकते हैं, यहाँ से भी आंसर वही आना है। टेक्निक यही है, इसी को एक अप्रोच का नाम दे दिया जाता है और हम आसानी से चुटकियों में क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप इस चीज को समझें तो चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर। जी, यह क्वेश्चन कहा जा रहा है, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन हमसे कहा जा रहा है कि धरातल के किसी खंभे का शीर्ष, अच्छा धरातल पर कोई खंभा है और इसके शीर्ष का उन्नयन कोण 30 डिग्री से, यानी पहले जो कोण बन रहा था वह बन रहा था 30 डिग्री का, अब 30 डिग्री से बढ़कर 60 डिग्री हो जाते हैं, यानी अब एंगल यह हो गया है कितने का, 60 डिग्री का। तो हमसे कहा जा रहा है कि आप हमें बताइए 50 रूट तीन मीटर खंभे की छाया की लंबाई कितनी घट जाएगी, यह वैल्यू कितना घट जाएगा, इस बारे में पूछा जा रहा है। अगर आप पिछले कॉन्सेप्ट को समझे हैं तो 100 मीटर आपका बखूबी आंसर आ जाएगा। अब कैसे आएगा तो एक बार कॉन्सेप्चुअल बातों पर चलते हैं। दोस्त मेरे ध्यान से देखिएगा कि अगर हम बात करें तो यह कोण 90 का होगा और यह जो एंगल है यह छोटा वाला एंगल, इस छोटे वाले एंगल की बात करें तो यह छोटा एंगल होना चाहिए, यह होना चाहिए कितने का, यह होना चाहिए 30 डिग्री का। अब आप हमें बताइए कि 30 के सामने वाली भुजा x है तो 60 के सामने क्या x रूट तीन होना चाहिए, और x रूट तीन होना चाहिए तो आप बताइए कि x रूट तीन तो है तो x का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो आप कहिएगा नो डाउट x का वैल्यू हो जाना चाहिए 50। अब आइए इन बातों पर बड़े वाले ट्रायंगल पे, तो यह कोण 30 का है तो बड़ा एंगल कितने का, 60 का होगा। 30 डिग्री के सामने जो भी भुजा है जब 60 पर जाएंगे तो उसमें रूट तीन से इंटू करेंगे तो यह लंबाई हो जाएगी 50 रूट तीन, और इसमें रूट तीन से इंटू करते हैं तो यह लंबाई हो जाएगी 150। अब आप हमें बताइए कि 150 का एक हिस्सा जो है, 150 का एक हिस्सा यहाँ गया है तो अगला हिस्सा क्या होना चाहिए, यानी 150 को हमने बांटा है तो 150 जो है उसमें यह वैल्यू यहाँ से यहाँ तक 50 है तो यह क्या होना चाहिए, तो आपको ये 100 होना चाहिए और यही तो हमारा आंसर है। इसमें कहाँ हमने साइन कॉस टेन वगैरह या कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो का अगर यूज किया जाए होते हैं, लेकिन बहुत से ऐसे क्वेश्चन को हम ऑरली कर सकते हैं। अगर आप इस चीज को समझे हैं तो एक और क्वेश्चन लिए चलते हैं। देखिए उस क्वेश्चन के बारे में क्या कहा जा रहा है। चलिए एक बढ़िया सा क्वेश्चन फिर से।
इस बार क्वेश्चन कहा जा रहा है बराबर ऊंचाई के दो खंभे, बराबर ऊंचाई के दो खंभे, दो खंभे हैं जो बराबर सेम लेंथ के हैं और 100 मीटर यानी यहाँ से लेके यहाँ तक बात करें तो 100 मीटर चौड़ी सड़क के दोनों, चौड़ी सड़क के दोनों और आमने सामने खड़े हैं। सड़क पर उनके बीच किसी यानी कहीं भी किसी भी पॉइंट से जो कोण बन रहा है, यह जो एंगल बन रहा है, कहा जा रहा है उन्नयन उनके शिखर का, यानी यहाँ से यहाँ जो एंगल और यहाँ से यहाँ जो एंगल बन रहा है वह कहा जा रहा है कितने का है, तो एक एंगल है हमारे पास 30 डिग्री का और एक एंगल है 60 डिग्री का। हमसे कहा जा रहा है आप हमें बताइए, क्या बताइए कि खंभे की ऊंचाई कितनी है। बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन है दोस्त, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है और श्योर शॉट ssc का पूछा गया सवाल है। अगर ऐसे क्वेश्चंस को आप सॉल्व करते हैं तो आप तरीका हमेशा याद रखिएगा कि यह कोण 90 का होगा और यह कोण क्या होगा, तो यह 60 का होगा और यह 90 का होते ही यह कोण हो जाएगा कितने का, 30 का। और अभी हमने क्या देखा है कि 30 के सामने वाली भुजा अगर x है तो 60 के सामने वाली भुजा क्या हो जाएगी, तो हम, मेरा कहना होगा कि आप ऐसे चलिए यहाँ से सॉल्व करिए कि 30 के सामने वाली भुजा अगर x है तो आप हमें बताइए कि 60 के सामने वाली भुजा क्या हो जाएगी, रूट थ्री एक्स हो जाएगी, रूट थ्री एक्स हो जाएगी। अगर यह रूट थ्री एक्स है तो यह भी क्या होना चाहिए, थ्री एक्स होना चाहिए, रूट थ्री एक्स होना चाहिए। और आप बताइए कि 30 के सामने यहाँ रूट थ्री एक्स दिख रहा है तो यह लंबाई में रूट तीन का गुना करेंगे तीन एक्स हो जाएगा। लेकिन क्वेश्चन कहा जा रहा है कि सड़क कितना है, 100 मीटर चौड़ा है। आप हमें तुरंत देखकर बताइए कि इन दोनों लेंथ को जोड़ेंगे तो क्या फोर एक्स होना चाहिए, और फोर एक्स का वैल्यू 100 है तो एक्स का वैल्यू क्या होगा 25, और प्रत्येक खंभे की लंबाई तो 25 का रूट तीन से करेंगे 25 रूट तीन, option number A is the right answer. सेकेंडों में क्वेश्चन आप डील कर सकते हैं, कोई जरूरत नहीं है यहाँ पर साइन या टेन के यूज करने का, आसानी से आप ऐसे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। एक और क्वेश्चन देखते हैं कि क्या कुछ कहा जा रहा है। चलिए जी, इस बार क्वेश्चन का लैंग्वेज कुछ डिफर है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, इसको हम थोड़ी देर बाद करेंगे, पहले एक क्वेश्चन देख लेते हैं।
चलिए जी, हमसे एक प्यारा सा क्वेश्चन कहा जा रहा है कि 75 मीटर ऊंचे एक खंभे के एक और, हमारे पास एक खंभा है, एक खंभा है तो कितना है, तो आपका कहना है कि यह 75 मीटर ऊंचा है और इस खंभे की दोनों ओर एक एक व्यक्ति खड़े हैं। खंभे के शीर्ष का उन्नयन कोण, उन्नयन कोण है वह कितना है, तो वह उन्नयन कोण पहला व्यक्ति मान लीजिए यहाँ पर है, पहला व्यक्ति यहाँ पर है, यह जो उन्नयन कोण बन रहा है यह बन रहा है कितना, पहले 30 डिग्री का और फिर 60 डिग्री का, तो यहाँ पर जो कोण बन रहा है वह 30 और 60 डिग्री का बन रहा है, यानी यह एंगल 30 डिग्री का होगा, यह 60 डिग्री का होगा। कहा जा रहा है 75 मीटर इस दोनों व्यक्ति के बीच की दूरी कितनी है, कुछ ऐसे क्वेश्चंस के बारे में कहा जा रहा है। आप अपने कॉन्सेप्ट पर आइए तो आप हमें बताइए यह कोण 90 डिग्री का हो जाएगा और यह कोण हो जाएगा 30 डिग्री का। अभी हमने आपको बताया है कि 60 के सामने यह लेंथ 60 है और 60 के सामने अगर 75 दिख रहा है तो 30 के सामने क्या मिलेगा, 75, और इसमें रूट तीन का डिवाइड करेंगे। अगर आप इसको और ज़्यादा आसान करना चाहते हैं तो रूट तीन से गुना रूट तीन से भाग दीजिए तो तीन और तीन से चला जाएगा तो यह वैल्यू हो जाएगा पच्चीस रूट तीन। और जैसे ही पच्चीस रूट तीन हुआ है तो अब बड़े वाले एंगल में चलिए तो यह जो है यह कोण है पचहत्तर का, तो बड़ा जो भुजा होगा यानी यहाँ से यहाँ तक की लंबाई तीस के सामने जो भी दिख रहा है साठ डिग्री के सामने उस तीन का गुना करेंगे तो यह लंबाई हो जाएगी कितना, पचहत्तर रूट तीन। अब आप दोस्त खुद देखकर बताइए कि पचहत्तर रूट तीन में पच्चीस रूट तीन चला गया तो बचा कितना, तो यह बचा है पचास रूट तीन और यही तो हमारा आंसर है। आधा रूट तीन का गुना पचास रूट तीन, option number C is the right answer. बस इतने से क्वेश्चंस हैं, इतने से कॉन्सेप्ट हैं और आप यकीन मानिए कि बहुत आसानी से आप हाइट एंड डिस्टेंस के क्वेश्चंस कर सकते हैं। बड़ा लॉजिक नहीं है। हालांकि मैंने जो आपको आज थ्योरी बताई है उस बात पर ध्यान रखिएगा। आज का जो हमारा थ्योरी कहा जा रहा है बस इस बात पर ध्यान रखना है कि 30 डिग्री के सामने जो भी एंगल आता, जो भी भुजा आती है उसकी लंबाई, और जब 60 डिग्री के सामने वाली भुजा की लंबाई निकालेंगे तो उसमें हम लोग क्या करते हैं कि रूट तीन से गुना करते हैं, ठीक इसका इनवर्स काम करते हैं और उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन, तो बड़ी आसानी से आप कर सकते हैं। और ऐसे कॉन्सेप्ट आपको बेहतरीन ढंग से और भी अलग-अलग अप्रोच से बहुत नया चीज आपको बताया जाएगा। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बताइएगा अपने दोस्तों को कि एडवांस मैथ पढ़ने का एक यह भी तरीका होता है।
आपको कहीं भी पैसे देकर या कुछ ऐसा करके बेवकूफ़ बनने की ज़रूरत नहीं है। आप आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं और निश्चित तौर पे मैं रेगुलर जहाँ भी हूँ, रेगुलर आपको यह चीज़ बराबर लेते आऊँगा, कुछ ना कुछ नया बताने की कोशिश करूँगा। बस आप थोड़ा सा कोऑपरेट करना है। हमारे इस YouTube channel the aim bank coaching को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। हम अगले दिन मिलते हैं किसी और अगले नए कॉन्सेप्ट के साथ। आज इतना तक रहने देते हैं।